MIA 3 23 अगस्त को भारत में लॉंच हुआ था और लॉंच होने के 3-4 दिन के बाद ही ये फोन काफी अच्छा रिकॉर्ड बना लिया है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे MIA 3 के बारे में कैसा है ये देखने में क्या है इसका प्राइस क्या है इसके स्पेक्स ये सारे चीज इस वीडियो में बताऊंगा तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं इसके डिजाइन से तो यहाँ पर आपको मिल जाता है 3D गलाड डिजाइन जो की ट्रिपल रियर कैमरा सेटप के साथ में आता है और अगर बात करें फ्रंट साइट के बारे में तो यहाँ पर आपको मिल जाता है 6.08 इंचेस का HD प् बात करें इसकी प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको मिल जाता है Snapdragon 665 का प्रोसेसर जो की Adreno 610 GPU के साथ में आता है और उसके साथ ही Android Pie का सपोर्ट दिया गया है जो की Stock Android के साथ में काम करेगा यानि की Android One के साथ में मिलता है कैमरा की बात करें तो यहाँ पर आपको rear side में triple rear camera setup दिया गया है जिसका main sensor है 48MP का Sony IMX586 वाला sensor जिसका aperture दिया गया है 1.79 और उसका साथ देता है 8MP का ultra wide angle lens और 2MP का depth sensor और अगर front side की बात करें तो यहाँ पर आपको selfie के लिए 32MP का selfie camera दिया गया है जिसका aperture दिया गया है F2.0 अब बात कर लेते हैं battery की तो यहाँ पर आपको मिल जाता है 4030 mAh की battery जो की 18W के fast charger के साथ में box के अंदर ही आता है और उसके साथ ही यहाँ पर आपको type C का port और 3.5 mm का audio jack भी मिल जाता है इसके notification light को थोड़ा सा interesting बनाए गया है इसका logo ही blink करेगा notification आने पर आपके mobile पर बात करें इसके pricing की तो यह phone आपको amazon.in में 14,990 रूपए में 4GV RAM 64GV वाला variant मिल जाएगा इस price range में यह phone अपने segment में काफी तगड़ा competition दे रहा है अगर यह phone आप खरीदना चाते हैं तो link मैंने वीडियो के description में दे दिया है आप वहाँ से जाकर phone खरीद सकते हैं यह phone amazon.in में 12,990 रूपए में available है तो मिलते हैं अगले वीडियो में